Hello friends, welcome to my channel Eduphile. आज की इस वीडियो में हम लोग barkhausen criteria के बारे में डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पे हम लोग इसके फुल कॉन्सेप्ट को notes के साथ में, derivation के साथ में स्टेप बाय स्टेप समझेंगे और ये जानेंगे barkhausen criteria oscillator पे किस तरीके से अप्लाई होता है। सबसे पहले हम लोग oscillator के बेसिक्स को समझते हैं। Oscillator एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक सर्किट होता है जो कि पीरियोडिक ऑक्सीलेटिंग सिग्नल को प्रोड्यूस करता है। पीरियोडिक का मतलब सिग्नल रिपीट करे एक इंटरवल के बाद में, और ऑक्सीलेटिंग का मतलब कभी प्लस में कभी माइनस में, कभी प्लस में कभी माइनस में। तो अगर पीरियोडिक ऑक्सीलेटिंग सिग्नल कोई भी सर्किट आपको दे रहा है तो उस सर्किट को हम oscillator कहते हैं। Oscillator का काम है पीरियोडिक ऑक्सीलेटिंग इलेक्ट्रिकॉन, इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल को प्रोड्यूस करना। जैसे कि साइन वेव, यहाँ पे आप देख सकते हैं, स्क्वायर वेव, ट्रायंगल वेव। तो ये है एक लैंग्वेज में हम और कह सकते हैं oscillator जो होता है वो डीसी को एसी में चेंज करता है, डायरेक्ट करंट को अल्टरनेटिंग करंट में चेंज करता है। सबसे पहले हम लोग इसके एप्लीकेशन को समझेंगे, फिर उसके बाद ये कैसे काम करता है उसको समझेंगे। तो एप्लीकेशन ये है, इसके वैसे बहुत ज़्यादा एप्लीकेशन है। अगर हम बात करें तो ये क्लॉक जनरेटर की तरह यूज़ होता है। क्लॉक जनरेटर मतलब जो क्लॉक सिग्नल को जनरेट करे। क्लॉक सिग्नल जैसे कि पीरियोडिक सिग्नल जो कि आप पढ़ चुके हैं यहाँ पे, इसका यूज़ हम लोग डिजिटल इंस्ट्रूमेंट में करते हैं, जैसे कि कैलकुलेटर में, कॉम्प्लेक्स कंप्यूटर में। और इसका यूज़ करते हैं हम लोग रेडियो टेलीविजन ट्रांसमीटर में, क्लॉक सिग्नल जो कि मैं आपको बता चुका हूं। तो ये है इसके एप्लीकेशन। सबसे पहले चलिए इसको समझ लेते हैं, फिर और डिस्कस करते हैं इसको। तो इसको समझते हैं। यहाँ पे हम लोग एक बेसिक oscillator यहाँ पे लेंगे और ये समझेंगे ये काम कैसे करता है। इसका काम तो यही है कि ये भैया सिग्नल जनरेट करे पीरियोडिक, तभी ये oscillator कहलाएगा। अगर ये ऐसे सिग्नल जनरेट कर रहा है तो ये oscillator है। तो यहाँ पे oscillator में हम लोग LC oscillator ले रहे हैं, मतलब जिसमें एक इंडक्टर लगा हो, ये इंडक्टर है, और यहाँ पे एक कैपेसिटर है, कैपेसिटर में प्लेट होता है। तो ये दो चीज़ें लगी हुई हैं सर्किट में, ये दोनों चीज़ लगी हुई है। ये oscillator की तरह कैसे काम करेगा ये हम देखना चाहते हैं। हम यहाँ पे सबसे पहले क्या करेंगे, कैपेसिटर को चार्ज करेंगे। तो चार्ज करने के लिए हम बैटरी यूज़ करेंगे, तो इस पर पॉजिटिव, इस पर नेगेटिव। अब यहाँ पे हम लोग चार्ज वाला कैपेसिटर को अप्लाई कर देंगे, तो यहाँ पे अप्लाई हो गया। अब क्या होगा, इस चार्ज क्या होगा, ये चार्ज अब डिस्चार्ज होना शुरू हो जाएगा, मतलब चार्ज धीरे धीरे हटना शुरू हो जाएगा। यहाँ से हटेगा और ये करंट के रूप में फ्लो होगा, इधर नेगेटिव इधर जाएगा, पॉजिटिव इधर जाएगा। तो करंट की डायरेक्शन हमें पता है प्लस से माइनस की तरफ ऐसे होगी। आफ्टर सम टाइम जब ये डिस्चार्ज हो जाएगा तो करंट क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। पहले ये क्या होगा, धीरे धीरे प्लस वाला हटेगा, माइनस वाला हटेगा, तो करंट धीरे धीरे जीरो से बढ़ना स्टार्ट होगी, फिर बढ़ेगी बढ़ेगी, फिर एक टाइम आएगा कि चार्ज बिल्कुल घटना स्टार्ट होगा, फिर करंट घटेगी घटेगी, फिर जीरो हो जाएगा, वो चार्ज पूरा हट जाएगा तो जीरो हो जाएगा। अब इस करंट की वजह से क्या होगा, सर्किट में कुछ electric field, magnetic field produce होगा, ये हम जानते हैं। तो यहाँ पे करंट की डायरेक्शन इस तरफ थी और कुछ करंट मतलब कुछ electric field, magnetic field produce हुआ। इसके वजह से क्या होगा, इंडक्टर में एक ईएमएफ जनरेट होता है, जो कि हम फैराडे लॉ से पढ़ चुके हैं कि अगर आप मैग्नेटिक फील्ड को चेंज करते हैं, अ, किसी सर्किट में तो इंडक्टर में क्या जनरेट होता है, ई इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट होता है, जिसकी डायरेक्शन जो होती है अपोजिट होती है इसके। तो अब क्या होगा, पहले करंट इस तरफ फ्लो हो रही थी, अब ये जीरो हो चुका है, तो अब क्या हो गया, यही जो करंट के करंट के वजह से इसमें एक ईएमएफ प्रोड्यूस हो गया। अब करंट की डायरेक्शन इस तरफ होगी, इसके अपोजिट। पहले इस तरफ थी करंट, अब इस तरफ। तो देखिए करंट अब इस तरफ हो जाएगी अपोजिट डायरेक्शन में। फिर धीरे धीरे ये वाली करंट जो होगी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वाली करंट, ये धीरे धीरे बढ़ेगी, फिर धीरे धीरे ये भी डिक्रीज करना चालू करेगी, और इसी करंट की वजह से कैपेसिटर फिर से चार्ज होगा। इस करंट की वजह से कैपेसिटर फिर से चार्ज होगा और धीरे धीरे ये करंट हमारी जीरो हो जाएगी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वाली। अब कैपेसिटर चार्ज हो गया है, कैपेसिटर चार्ज होने के बाद में फिर कैपेसिटर डिस्चार्ज होगा, फिर धीरे धीरे करंट हमें मिलेगी, धीरे धीरे करंट मिलेगी, फिर उसके बाद में ये खत्म हो जाएगा, फिर हमें ईएमएफ वाली करंट मिलेगी। यहाँ पे हो रहा है कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी में चेंज हो रहा है, फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में चेंज हो रहा है। दैट मीन्स हमारा सिग्नल जो है वो ऑक्सीलेट कर रहा है इस तरीके से, यानी पीरियोडिक सिग्नल हमें मिल रहा है। तो ये एक oscillator है। लेकिन एक्चुअली अगर हम देखें तो यहाँ पे हमें पीरियोडिक सिग्नल ऐसा हमें नहीं मिलता है, हमें मिलता है कुछ इस तरीके से, जो कि सिग्नल कुछ टाइम बाद ख़त्म हो जाता है। हमेशा ये सिग्नल नहीं मिलता है कॉन्टिन्यूसली, कुछ टाइम के बाद सिग्नल डिक्रीज होता है और ख़त्म हो जाता है, जिसको हम लोग डैम्प्ड ऑसिलेशन कहते हैं। ये हमारा ऑसिलेशन है और ये डैम्प्ड ऑसिलेशन है, ऐसा सिग्नल मिलता है। क्यों? क्योंकि हमें पता है कि इस सर्किट में कुछ एनर्जी लॉस होता है। जैसे इलेक्ट्रिकल एनर्जी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी में चेंज हुई, इसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी होगी, इसमें इलेक्ट्रिकल चेंज होता है, फिर उसके बाद इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इलेक्ट्रिकल में, तो कुछ इसके इस प्रोसेस के बीच में कुछ एनर्जी का लॉस होता है। एनर्जी के लॉस होने की वजह से ही ये धीरे धीरे सिग्नल छोटा हो जाता है। क्यों लॉस होता है? क्योंकि हमारे कैपेसिटर में डाइइलेक्ट्रिक होता है। दूसरी चीज़ ये है कि हमारे सर्किट में कुछ रेजिस्टेंस वगैरह होता है, उसमें भी एनर्जी लॉस होती है। तो इस वजह से हमें ये इस तरीके का ऑसिलेशन मिलता है। अगर हमें इस तरीके से ऑसिलेशन चाहिए, पीरियोडिक एकदम चाहिए, अच्छा वाला ऑसिलेशन चाहिए पीरियोडिक, तो उसी के लिए हमें barkhausen criteria पढ़ना होगा। तो barkhausen criteria जो है वो हमें पीरियोडिक ऑसिलेशन के बारे में बताता है। तो अब हम लोग समझते हैं barkhausen criteria के लिए सबसे पहले एम्पलीफायर और फीडबैक को, जिसको हम लोग oscillator की तरह बिहेव करवाएंगे। तो oscillator एक तरीके से और बन सकता है by the help of amplifier and feedback. Feedback और एम्पलीफायर के हेल्प से भी हम लोग oscillator बना सकते हैं। तो ये एक oscillator बन गया एम्पलीफायर और फीडबैक से। अब एम्पलीफायर क्या होता है इसको समझ लीजिए सबसे पहले आप। तो एम्पलीफायर एक ऐसा डिवाइस होता है जो क्या करता है, वीक सिग्नल को स्ट्रॉन्ग सिग्नल में बदलता है। ये हम इनपुट पे वी इन या फिर इसको आप वी आई लिख सकते हैं, वी इन या वी आई हम लिख सकते हैं इनपुट को। अगर इनपुट पे आप वीक सिग्नल दे रहे हैं तो एम्पलीफायर क्या करता है, इसको स्ट्रॉन्ग सिग्नल में कन्वर्ट कर देता है। मतलब आउटपुट वी ओ या फिर वी आउट आप कहिए, वी ओ कहिए या फिर वी आउट कहिए, वी इन कहिए या फिर वी आई कहिए, आउटपुट पे आपको स्ट्रॉन्ग सिग्नल मिलेगा। वीक सिग्नल आप देंगे आउटपुट पे स्ट्रॉन्ग मिलेगा। ये काम है एम्पलीफायर का। फॉर एग्जाम्पल वी इन आपने दिया तो वी आउट आपको मिलेगा आउटपुट पे ए टाइम्स वी इन, मतलब ए जो है ए टाइम्स बढ़ गया आपका, और ए जो होता है बहुत बड़ा नंबर होता है, तो ए को हम कहते हैं गेन ऑफ द एम्पलीफायर. ये चीज़ आपको समझ में आया होगा।
अब फीडबैक का काम क्या होता है? फीडबैक का काम ये होता है कि ये क्या करता है कि आउटपुट से, एम्पलीफायर के आउटपुट पे हमें कुछ ना कुछ मिला तो उसके आउटपुट से कुछ पोर्शन में सिग्नल को लेके वापस इनपुट को सप्लाई कर देता है। आउटपुट से कुछ पार्ट में सिग्नल लेके वापस आउटपुट को फिर से, वापस इनपुट को फिर से सप्लाई कर देता है। मतलब आउटपुट पे हमें जो सिग्नल मिला इस तरीके से, इसका कुछ पोर्शन लेके फिर से इनपुट को दे देता है। ये काम होता है फीडबैक का। तो ये दोनों आपको क्लियर होगा। अब ये जो दोनों मिलके क्या बनाते हैं, oscillator, इसी को हमें समझना है यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे हमने सबसे पहले वी इन दिया, हम मान रहे फीडबैक नहीं है अभी, वी इन हमने दिया तो हमें वी आउट पे ए टाइम्स वी इन मिलेगा, ये आप जानते हैं। तो अब क्या होगा, oscillator में हम लोग क्या करते हैं, वी इन तो देते हैं लेकिन सिर्फ एक बार, दोबारा हम वी इन को नहीं देते हैं, वी इन को हम हटा लेते हैं, वी इन को हम रिमूव कर देते हैं। वी इन को देने के बाद में हमें आउटपुट कुछ मिलेगा, फिर उसके बाद हम वी इन को नहीं देते हैं। तो हमें यहाँ पर आउटपुट मिला, फिर उसके बाद में क्या हुआ, ये फीडबैक के थ्रू हमने कुछ पोर्शन में लिया और पोर्शन जो है वो बीटा टाइम्स वी आउट होता है। यहाँ पे वी एफ जो है वो फीडबैक से वोल्टेज हम ले रहे हैं, मतलब फीडबैक से नहीं बल्कि हम कह सकते हैं आउटपुट से वोल्टेज ले रहे हैं, तो इसको हम कहेंगे वी एफ, क्योंकि ये फीडबैक की वजह से ही तो आउटपुट से ले पा रहे हैं। तो वी एफ जो होता है वो बीटा टाइम्स वी आउट होता है, आउटपुट का कुछ पोर्शन। यहाँ बीटा जो है एक फ्रैक्शन होता है, कुछ पार्ट में, कुछ पार्ट में ले रहे हैं तो एक फ्रैक्शन है। तो वी एफ जो है बीटा टाइम्स वी आउट होता है, ये आपको क्लियर होना चाहिए। अब बीटा टाइम्स वी आउट हम फिर से सप्लाई कर रहे हैं क्योंकि वी नहीं दे रहे हैं, तो कुछ ना कुछ तो देना पड़ेगा, तभी तो फिर हमें इधर मिलेगा, फिर हमें इधर मिलेगा कुछ पार्ट में, फिर हम इधर सप्लाई करेंगे, फिर ऐसे ऐसे हमें ऑक्सीलेशन मिलेगा, पीरियोडिक सिग्नल ऐसे ऐसे हमें मिलेगा। इसी को हम समझना चाहते हैं। तो सबसे पहले आप समझिए यहाँ पे हम क्या ले रहे हैं, आउटपुट से वी आउट से हम बीटा टाइम्स वी आउट ले रहे हैं, वी एफ मतलब वी एफ बराबर बीटा टाइम्स वी आउट, ये हम ले रहे हैं। और हम जानते हैं कि वी आउट जो होता है ए टाइम्स वी इन होता है, तो मैं वी आउट की जगह पे ए वी इन लिख दूंगा, बीटा को वैसे लिख दूंगा। और कंडीशन ये है, barkhausen कंडीशन ये है ऑक्सीलेशन के लिए, ऑक्सीलेशन नहीं बल्कि आप कहेंगे अनडैम्प्ड ऑक्सीलेशन, इसको हम लोग कहते हैं अनडैम्प्ड ऑक्सीलेशन, ये जो खत्म ना हो, ऑक्सीलेट होता रहे, इस तरीके के ऑक्सीलेशन को अनडैम्प्ड। तो अनडैम्प्ड ऑक्सीलेशन मतलब ऐसा ऑक्सीलेशन के लिए कंडीशन ये है कि ए बीटा जो होना चाहिए वन के इक्वल होना चाहिए। ये हम समझ चुके हैं कि आउटपुट जो है ए वी इन है, तो मैंने पुट किया ए बीटा जो है वन के इक्वल होगा, तो क्या होगा, हमारा ऑक्सीलेशन जो होगा वो पीरियोडिक होगा, अनडैम्प्ड होगा ऐसा। तो ए बीटा को हम वन रख देते हैं, मान लेते हैं कि चलिए है ये, तो वी एफ बराबर क्या होगा, वी इन होगा। ये कंडीशन है। मतलब ये है कि इनपुट को आप गायब कर रहे हैं तो इनपुट के बराबर ही आपको किसी तरीके से फिर से सप्लाई करना है। इनपुट के बराबर ही अगर आप सप्लाई कर पा रहे हैं यहाँ पे, तभी आपका प्रोसेस बार बार वही रिपीट होगा। यानी वी एफ जो है वो कम से कम इनपुट के बराबर होना चाहिए। ए बीटा बराबर वन का मतलब यही है, भाई ए बीटा को वन करेंगे तो वी एफ बराबर वी इन हो जाएगा। मतलब यह है कि इनपुट को आप गायब कर रहे हैं तो जो इनपुट के बराबर ही आपको फीडबैक के थ्रू सिग्नल देना है, तभी फिर से ये प्रोसेस रिपीट हो पाएगा। इसीलिए barkhausen criteria A beta is equal to one होता है।
क्लियर? अगर मान लेते हैं A beta is equal to less than one है तो क्या होगा? ए बीटा लेस देन वन है तो क्या हो जाएगा, वी एफ मान लेते हैं पॉइंट फाइव है A beta, A beta point five है तो यहाँ पे आप जीरो पॉइंट फाइव रखिए, जीरो पॉइंट फाइव रखिए वी इन। तो आप देखिए यहाँ पे, अब देखिए वी एफ की वैल्यू छोटी हो गई है, वी इन से छोटी हो गई, यहाँ पे वी एफ की वैल्यू जो है आधी हो गई वी इन से। तो जब आधी हो गई है तो हमें सिग्नल भी कम एम्पलीफाई होके मिलेगा, फिर यहाँ पे भी कम मिलेगा। तो ऐसे से क्या होगा, कुछ टाइम के बाद में हमारा सिग्नल ख़त्म हो जाएगा, ये ऐसा कम हो जाएगा। लेकिन अगर हम ए बीटा वन देते हैं तो हमें बार बार वी एफ जो होगा वी इन के बराबर सिग्नल देगा, तो हमें बार बार ऐसा सिग्नल मिलता जाएगा। तो यही चीज़ मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि ए बीटा जो है वन के बराबर होना चाहिए। अगर ए बीटा ग्रेटर देन वन लेते हैं तो क्या होगा, अगर ग्रेटर देन वन लेते हैं तो सिग्नल आपको कुछ इस तरीके से मिलेगा, मतलब ऑसिलेशन जो होगा वो बढ़ता जाएगा, ऐसे ऐसे बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, टाइम के साथ में इंक्रीज होता जाएगा। तो अगर आपको अनडैम्प्ड ऑसिलेशन चाहिए तो ए बीटा को वन के इक्वल ही आपको करना पड़ेगा, तभी तो फीडबैक वाला मतलब इनपुट को हटा रहे हो आपने एक टाइम के बाद, मैंने क्या कहा oscillator से इनपुट को हटा रहे हो तो इनपुट के बराबर ही सप्लाई देना पड़ेगा, यानी फीडबैक जो आप सप्लाई दे रहे हैं यहाँ से लेके वो इनपुट के बराबर ही देना चाहिए आपको। यही है barkhausen criteria. और एक क्राइटेरिया है barkhausen में, ये है कि जैसे मान लीजिए यहाँ पे आपको कुछ सिग्नल मिला इस तरीके से, तो जो हमें फीडबैक से जो सिग्नल हम ले रहे हैं इससे कुछ पोर्शन में, वो भी ऐसे ही फेस में होना चाहिए। जैसे फेस में ये है, फेस डिफरेंस जीरो होना चाहिए, मतलब ये ऐसा सिग्नल है तो ये भी ऐसा सिग्नल होना चाहिए, ना कि ये उल्टा होना चाहिए, ऐसा उल्टा नहीं होना चाहिए, इस तरीके से होना चाहिए। यानी इसके और इसके सिग्नल में फेस डिफरेंस नहीं होना चाहिए, जीरो होना चाहिए फेस डिफरेंस। तो ये दो क्राइटेरिया हैं barkhausen के, ए बीटा वन के इक्वल होना चाहिए और हमारा जो ये सिग्नल होना चाहिए इसमें फेस डिफरेंस नहीं होना चाहिए इन दोनों में जो हम ले रहे हैं। तो ये दोनों हैं। अब सब इसके notes को समझते हैं, फिर और डिटेल में इसको derivation समझते हैं। इन electronics barkhausen criteria है एक mathematical condition to determine when an electronic circuit will oscillate. कोई इलेक्ट्रॉनिक सर्किट कब ऑसिलेशन को करेगा उसी को डिटरमाइन करने के लिए barkhausen criteria है एक मैथमेटिकल क्या है हमारे पास कंडीशन है, यही तो कंडीशन है कि वन के इक्वल होना चाहिए। ये वाइडली यूज किया जाता है इलेक्ट्रॉनिक सर्किट oscillator को डिजाइन करने में। इलेक्ट्रॉनिक oscillator डिजाइन करना है तो इस पर हमें ध्यान देना पड़ेगा। क्राइटेरिया ये है कि लूप गेन जो होना चाहिए, लूप मतलब अब ये क्लोज्ड हो चुका है ना, ये लूप ये क्लोज्ड हो चुका है तो इसको लूप कहते हैं। लूप गेन जो होना चाहिए वो यूनिटी होना चाहिए। यूनिटी का मतलब ए बीटा जो है वन के, सॉरी ए बीटा जो होना चाहिए वन के इक्वल, या बीटा ए आप लिखिए वन के इक्वल। तो ये हमने यहाँ पे लिखा। अब दूसरा कंडीशन है phase shift around the loop is zero. Phase shift नहीं होना चाहिए, मैंने कहा वेव इस तरीके से तो इस तरीके से ही वेव होना चाहिए, ना कि उल्टा। फेज शिफ्ट जीरो होना चाहिए। अगर जीरो नहीं है फेज शिफ्ट तो टू पाई का मल्टीपल होना चाहिए, मतलब वेव यहाँ से शुरू हो रही है तो दूसरी वेव यहाँ से शुरू हो सकती है, एक सर्किल एक साइकिल कंप्लीट करने के बाद भी शुरू हो सकती है। तो ये दोनों क्राइटेरिया हैं barkhausen के। अब हम लोग थोड़ा सा derivation पे आते हैं और इसको डिटेल में और समझते हैं। तो derivation चलिए इसका करते हैं। तो derivation करते हैं हम लोग यहाँ पर, देखिए हम लोग यहाँ पे आउटपुट पहले हमें मिल रहा है, वी आउटपुट हमें मिल रहा है ए टाइम्स वी इन हमें पहले कंडीशन में यहाँ पे मिल रहा है। लेकिन अगर हम मान लेते हैं कि फीडबैक हमने लगा दिया, तो फीडबैक लगाने से क्या होगा, हमें हमारा इनपुट जो है पहले वी इन था, अब हमारा इनपुट हो जाएगा V in plus beta V out, plus beta V out हम और भी तो दे रहे हैं, यहाँ से कुछ लेकर बीटा वी आउट फिर से हम दे रहे हैं, तो V in plus beta V out हो जाएगा। अब ये हमारा इनपुट हो जाएगा नया वाला, तो नया वाला इनपुट ये होगा। तो अब हमारा आउटपुट क्या हो जाएगा, अब हमारा आउटपुट जो हो जाएगा ए टाइम्स दिस इनपुट, तो ए टाइम्स क्या हो जाएगा, V in plus beta V out. ये derivation आपको एग्जाम में भी करना होगा, तो ये हमने लिखा। अब इसको थोड़ा सा सॉल्व करते हैं, तो V out is equal to हो जाएगा A V in plus A beta V out, ये हमने इसको लिखा, मतलब मल्टीप्लाई कर दिया। तो अब इसको हम करते हैं सॉल्व, तो V out is V out और इसको हम इधर लाते हैं तो minus A beta V out हो जाएगा, क्या हो जाएगा ए वी इन, यहाँ पे ये हो जाएगा। अब यहाँ पे वी आउट को हम कॉमन ले लेते हैं तो वन माइनस ए बीटा हो जाएगा यहाँ पे और ए वी इन हो जाएगा। सॉल्व करते हैं इसको तो V out is equal to हो जाएगा A by one minus A beta और इस वी इन को यहाँ ले आते हैं और इसको हम कह देते हैं इक्वेशन नंबर वन। चलिए मान लेते हैं इसको, ये हमने माना, तो ये हमने माना, ये हमारा एक कंडीशन आया। अब हम जानते हैं कि जो फीडबैक का जो गेन होता है, क्योंकि फीडबैक भी कुछ गेन करता है, तो फीडबैक का गेन जो होता है वो होता है आउटपुट बाई इनपुट, मतलब कितना ये आउटपुट ले रहा है और इसका इनपुट, तो ये होता है फीडबैक का gain, output divide by input होता है, आउटपुट डिवाइड बाई इनपुट। तो यहाँ से हम कंपेयर करेंगे तो हमें फीडबैक का जो गेन है ए एफ बी मिल जाएगा A one minus A beta, ये मिल जाएगा हमें, ये इक्वेशन टू है इन दोनों से कंपेयर करने के बाद में। अब देखिए फीडबैक का गेन जो है ए एफ बी वो इन्फिनिटी होना चाहिए, तो उसके लिए क्या होना चाहिए, वन माइनस ए बीटा को जीरो के इक्वल। ये इन्फिनिटी कब होगा, जब ये जीरो होगा, ये जीरो होगा तो ये डिवाइड होगा, तो जीरो से कोई चीज़ डिवाइड करेंगे तो इन्फिनिटी, तो वन माइनस ए बीटा जो है वो जीरो के इक्वल, यानी ए बीटा बराबर वन। यही है barkhausen criteria, ये है, यानी कि लूप गेन जो होना चाहिए वन के इक्वल होना चाहिए और फीडबैक का जो गेन होना चाहिए ए एफ बी वो इन्फिनिटी होना चाहिए। तो ये this is your barkhausen criteria. और यहाँ पे फेज शिफ्ट भी जीरो का होना चाहिए या टू पाई का होना चाहिए। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छे से क्लियर होगा कैसे कोई भी हमारा सर्किट सस्टेन ऑक्सीलेशन या अनडैम्प्ड ऑक्सीलेशन कराता है, उसके लिए बारखाउसन कंडीशन जरूरी है, barkhausen criteria जरूरी है। तो इस वीडियो में इतना रखते हैं। वीडियो देखने के लिए thank you, thank you so much.